हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास क्लास 11th का यूनिट नंबर 14 का वीडियो नंबर 1। तो बेटे आज हमें स्टार्ट करना है यूनिट नंबर 14 और हमारे यूनिट का नाम है environmental chemistry, या आप हिंदी में कह सकते हो पर्यावरणीय रसायन। तो आज हमें 14वां यूनिट स्टार्ट करना है जिसका नाम है पर्यावरणीय रसायन या environmental chemistry. तो सबसे पहले बात करते हैं पर्यावरण का क्या अर्थ होता है। पर्यावरण, पर्यावरण को हम इंग्लिश में कहते हैं एनवायरनमेंट। तो हमें सबसे पहले सीखना है कि पर्यावरण या एनवायरनमेंट का क्या मतलब होता है। मान लो आपके पास कोई भी जीव है, कोई भी क्या है जीव, सजीव कह दो या जीव कह दो, तो इसके चारों तरफ, इसके चारों तरफ बहुत सारे घटक होंगे या बहुत सारी चीजें होंगी जिनसे ये घिरा हुआ होगा, और उनमें बहुत सारे तो होंगे सजीव जिनसे ये घिरा हुआ होगा, ठीक है। मतलब इसके चारों तरफ बहुत सारे तो सजीव होंगे और बहुत सारे होंगे निर्जीव, और उन सजीव और निर्जीव की खासियत ये होगी कि वे इसके जीवन को किसी ना किसी तरीके से प्रभावित करेंगे। इसके जीवन को किसी ना किसी तरीके से क्या करेंगे, प्रभावित। तो किसी भी जीव के चारों ओर ऐसे बहुत सारे सजीव और निर्जीव होते हैं जो उस जीव के जीवन को प्रभावित करते हैं, या तो सीधे या तो परोक्ष रूप से, या तो डायरेक्टली अफेक्ट करते हैं या फिर इनडायरेक्टली अफेक्ट करते हैं। तो इन सभी चीज़ों को या इन सभी घटकों को जो किसी जीव को चारों ओर से घेर के रखते हैं और उसके जीवन को प्रभावित करते हैं, इन सभी घटकों को या चीज़ों को कुल मिलाकर हम कहते हैं इस जीव का पर्यावरण। ठीक है, समझ में आई बात? इस जीव का क्या कहते हैं, पर्यावरण। तो यहाँ लिखा हुआ है, देखो ध्यान से देखो आप, यहाँ लिखा हुआ है पर्यावरण, हेडिंग है हमारी, किसी जीव के चारों ओर स्थित वे सभी जैविक तथा अजैविक घटक जो जीव को किसी ना किसी रूप में प्रभावित करते हैं, कुल मिलाकर उस जीव का पर्यावरण कहलाते हैं। तो पर्यावरण, जैसे हम अपनी बात करें कि हमारा पर्यावरण क्या है, हमारा पर्यावरण है हमारे चारों तरफ जितने भी घटक हैं, उसमें हमारे दोस्त भी हैं, हमारा परिवार भी है, हमारे साथ पढ़ने वाले या हमारे साथ काम करने वाले लोग भी हैं, वे हमें चारों ओर से घेर के रखते हैं। बहुत सारे पशु पक्षी जो हमारे चारों तरफ हैं वे भी हमारे पर्यावरण का हिस्सा हैं। हम हमारे जिस क्षेत्र में हम काम कर रहे हैं, भारत के जिस भी क्षेत्र में हम हैं, वहाँ का वायुमंडल कैसा है, हवा कैसी है, वहाँ धूप कितनी होती है, वहाँ बारिश कितनी होती है, ये सारी चीज़ें, इनमें बहुत सारी चीज़ें सजीव हैं और बहुत सारी चीज़ें क्या हैं, निर्जीव। तो ये सब हमें क्या करती हैं, प्रभावित करती हैं, और इन सबको हम कुल मिलाकर कहेंगे कि हमारा पर्यावरण है या हमारा एनवायरनमेंट है। ठीक है, अब हम बात करते हैं पर्यावरण के भाग की, कि पर्यावरण, आपको पता चल गया कि पर्यावरण का मतलब क्या होता है। अब हम बात करेंगे पर्यावरण के भाग। तो पर्यावरण के कितने भाग होते हैं? तीन भाग होते हैं, या आप इन्हें तीन घटक भी कह सकते हो, या तो भाग कहो या तो घटक कहो, एक ही बात है। उनमें से पहला होता है अजैविक घटक। ठीक है, तो ध्यान रखना है कि पर्यावरण के कुल कितने भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं पर्यावरण के, और इन तीनों भागों को हमें डिस्कस करना है। पहला होता है अजैविक घटक, दूसरा होता है जैविक घटक, और तीसरा होता है ऊर्जा घटक। अब अजैविक घटक नाम से ही आपको पता चल रहा है, इसमें सब क्या होंगी, निर्जीव वस्तुएं होंगी। अजैविक घटक में क्या होती है, निर्जीव वस्तुएं। अजैविक का मतलब जो जीवित ना हो, इसमें होती हैं निर्जीव वस्तुएं, जैसे वायुमंडल, वायुमंडल एक अजैविक घटक है। जैसे स्थल मंडल, स्थल मंडल भी एक अजैविक घटक है, और जलमंडल भी एक अजैविक घटक है। तो यदि एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि वातावरण के या एनवायरनमेंट के अजैविक घटक बताओ या अजैविक वातावरण किसे कहते हैं, तो आप बताओगे जिसमें निर्जीव वस्तुएं आती हैं, जैसे वायुमंडल, स्थल मंडल और जलमंडल। ठीक है, अजैविक घटक के बाद दूसरा होता है जैविक घटक। जैविक घटक में क्या आते हैं, नाम से ही पता चल रहा, सभी सजीव, इसमें आते हैं सभी सजीव। और फिर तीसरा होता है ऊर्जा घटक, जो किसी भी जीव के जीवन को प्रभावित करते हैं। ये तीन प्रकार के घटक होते हैं, अजैविक घटक, जैविक घटक और ऊर्जा घटक। ऊर्जा घटक में आते हैं ऊर्जा के विभिन्न रूप। ऊर्जा तो कई प्रकार की होती है, जैसे मैंने अभी कुछ समय पहले बोला था कि सूर्य से आती है प्रकाश ऊर्जा, ठीक है, ऊष्मीय ऊर्जा, तो ये भी तो हमें प्रभावित करती हैं। तो हमें इस बात का पता चला कि हमारा जो पर्यावरण है, हमारा जो एनवायरनमेंट है, वो उसे तीन हिस्सों में मुख्य रूप से बांटा गया है। एक तो अजैविक घटक, एक तो जैविक घटक और एक तो ऊर्जा घटक।
अजैविक घटक में निर्जीव वस्तुएं आती हैं, जैविक घटक में सजीव वस्तुएं आती हैं और ऊर्जा घटक में क्या आती हैं? ऊर्जा के विभिन्न रूप या विभिन्न प्रकार की ऊर्जाएं। तो आज हमारा फोकस यहाँ रहेगा। देखो सबसे ऊपर देखो, अजैविक घटक के ऊपर हमारा फोकस रहेगा। इसमें हम डिस्कस करेंगे वायुमंडल को, स्थल मंडल को और जलमंडल को। इन तीन चीजों को हमें आज डिस्कस करना है, बहुत आराम आराम से और समझते हुए डिस्कस करना है। तो आज हम बात करते हैं नंबर एक, हमने हेडिंग लिखी है अजैविक पर्यावरण के भाग या अजैविक घटक के भाग। तो अजैविक पर्यावरण के तीन भाग मैंने आपको बताए थे, वायुमंडल, स्थलमंडल और जलमंडल। आज हम बात करेंगे वायुमंडल की बहुत डिटेल में, ठीक है। हमारा पहला अजैविक पर्यावरण या अजैविक घटक का हिस्सा है वायुमंडल। तो चलो वायुमंडल के बारे में बात करते हैं, ध्यान से समझना सारी चीजें, ठीक है। सारी चीजों को बिल्कुल ध्यान से समझना है आपको। हमें बात करनी है अजैविक घटक की, और अजैविक घटक में भी किसकी? वायुमंडल की। तो वायुमंडल क्या है, वायुमंडल का क्या मतलब है? वायुमंडल को हम इंग्लिश में कहते हैं एटमॉस्फेयर। क्या कहते हैं? एटमॉस्फेयर। तो वायुमंडल होता है कि पृथ्वी के चारों ओर स्थित गैसों का आवरण। पृथ्वी हमारी धरती है, इसके चारों तरफ क्या है? गैसों का आवरण है, कवर है, उसे हम वायुमंडल कहते हैं, जिसमें बहुत सारी गैसें पाई जाती हैं। और ये आवरण, ये कवर पांच लेयर्स में है। कितने कवर हैं ये? पांच हैं। या फिर कह दो कि वायुमंडल के कितने हिस्से हैं? पांच। हमारा जो धरती है, हमारा जो पृथ्वी है, इस पृथ्वी पर, इस पृथ्वी पर गैसों की या वायु की कितनी परत है? पांच। और इन पांचों परतों को कुल मिलाकर हम कहते हैं वायुमंडल। अब कैसे है देखो, आपको चित्र दिखाई दे रहा होगा इसमें। ये तो हमारी पृथ्वी है, ये क्या है? पृथ्वी। तो पृथ्वी के ऊपर सबसे पहली परत होती है क्षोभ मंडल, इसमें भी वायु है, इन सारी परतों में हवा ही है। क्षोभ मंडल के ऊपर दूसरी परत होती है समताप मंडल, तीसरी परत होती है मध्य मंडल, और चौथी परत होती है ताप मंडल, और पांचवी परत होती है आयन मंडल। ठीक है, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, ताप मंडल और आयन मंडल, ये पांच परतें मिलकर क्या बनाती हैं? वायुमंडल। ठीक है, अब इन पांचों परतों के बारे में हमें डिस्कस करना है, बहुत ध्यान से देखेंगे। पृथ्वी के सबसे निकट जो परत होती है उसे हम कहते हैं क्षोभ मंडल। तो पहली परत क्या हुई? क्षोभ मंडल।
क्षोभ मंडल को हम इंग्लिश में कहते हैं ट्रोपोस्फियर। क्या कहते हैं? ट्रोपोस्फियर। अब इसकी खासियत क्या है? इसकी खासियत यह है कि समुद्र तल से 18 किलोमीटर तक होती है ये, समुद्र तल से 18 किलोमीटर, या फिर आप कह सकते हो धरती से 18 किलोमीटर ऊपर तक जो हवा की परत है उसे हम कहते हैं क्षोभ मंडल। ठीक है, तो हमें पता चला क्षोभ मंडल की एक खासियत कि ये समुद्र तल से और 18 किलोमीटर तक जो हवा की परत है उसे हम क्षोभ मंडल कहते हैं। और इसमें पाई जाती है nitrogen gas, oxygen gas, carbon dioxide, जलवाष्प, धूल और बादल। ये सारी चीज़ें क्षोभ मंडल में अर्थात सबसे नीचे वाली परत में जो 18 किलोमीटर तक है, कुछ वैज्ञानिक इसे कहते हैं 14 किलोमीटर तक है, पर 18 किलोमीटर तक आपको ये सारी गैसें मिलेंगी। नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा होती है ना हवा में, आपको पता है 78% नाइट्रोजन होती है, और नाइट्रोजन के बाद ऑक्सीजन होती है 20 से 21%, फिर कार्बन डाइऑक्साइड होती है, जलवाष्प भाप भी होती है वायुमंडल में, धूल भी होती है और बादल भी। तो ये चीज़ें सबसे ज़्यादा सबसे नीचे वाली परत में ही हवा की मिलेंगी, यानी धरती से 18 किलोमीटर ऊपर तक, या फिर आप कह सकते हो कि समुद्र तल से 18 किलोमीटर तक। ठीक है, और सिर्फ क्षोभ मंडल ही एक ऐसी परत है जिसमें जीवन संभव है। जिसमें क्या है? जीवन संभव है। तो कोई पूछता है कि वायुमंडल की कौन सी परत में जीवन संभव है, तो आप कहोगे पहली परत में ही है जो 18 किलोमीटर तक है, और उसी में ऑक्सीजन ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, और इस परत को हम कहते हैं क्षोभ मंडल। अब क्षोभ मंडल तो चला गया 18 किलोमीटर तक, उससे ऊपर जो परत होती है उसे कहते हैं समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर। समताप मंडल की रेंज कहाँ है? 18 किलोमीटर से 50 किलोमीटर तक। आप समुद्र तल से 18 किलोमीटर तक तो क्षोभ मंडल आपने बता दिया, उसके ऊपर 18 से 50 किलोमीटर तक का जो लेयर होता है हवा का, उसे हम कहते हैं समताप मंडल। और इसमें भी नाइट्रोजन गैस मिलेगी, ऑक्सीजन गैस मिलेगी, ओजोन मिलेगी और जल वाष्प भी मिलेगी। बहुत कम मात्रा में पानी की भाप होती है समताप मंडल में। पर इस मंडल की एक खासियत है कि इसमें ओजोन की परत होती है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है समताप मंडल। क्षोभ मंडल जो इससे पहली परत थी वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहाँ जीवन संभव है, और ये जो हम पढ़ रहे समताप मंडल, इसलिए इसमें से क्वेश्चन आता है, ये वाला ओजोन परत वाला क्वेश्चन आता है कि ओजोन परत वायुमंडल की कौन सी हिस्से में या कौन सी परत में पाई जाती है, तो आपका आंसर आना चाहिए समताप मंडल में, जो दूसरा लेयर है हवा का, जो 18 किलोमीटर से 50 किलोमीटर तक है।
और ओजोन परत जो है उसका रेंज होता है 20 से 40 किलोमीटर, समुद्र तल से 20 से 40 किलोमीटर तक ओजोन परत पाई जाती है। ओजोन परत की खासियत यह है कि ये पृथ्वी है हमारी, और यहाँ मान लो ये ओजोन परत है हमारी 20 से 40 किलोमीटर पर, ये ओजोन परत है। तो इसमें ओजोन गैस होगी पूरी में, कौन सी गैस होगी? ओजोन। और इसकी खासियत यह है कि जो सूर्य है, सूर्य से आती हैं प्रकाश की किरणें, और उन किरणों में कई प्रकार की किरणें होती हैं, कई प्रकार की किरणें होती हैं, जैसे दृश्य प्रकाश, जैसे अवरक्त प्रकाश, पर उन सभी प्रकाशों में एक होता है अल्ट्रावायलेट लाइट, जिसे आप कहते हो पराबैंगनी प्रकाश, अल्ट्रावायलेट। और अल्ट्रावायलेट या पराबैंगनी प्रकाश मनुष्य के लिए हानिकारक है। यहाँ पृथ्वी पर जो भी मनुष्य हैं या जीव हैं, पेड़ पौधे हैं, उनके लिए हानिकारक है अल्ट्रावायलेट लाइट, पराबैंगनी प्रकाश कई प्रकार से हानिकारक है। एक तो अल्ट्रावायलेट लाइट, यदि हम अपनी बात करें मनुष्य की, ये हमारी आंखों को खराब कर देता है, आंखें खराब हो जाती हैं अल्ट्रावायलेट लाइट से। और दूसरी बात आपको ध्यान रखनी है कि यदि अल्ट्रावायलेट लाइट हमारे शरीर पर पड़ेगी तो हमारा जो बॉडी है, हमारा जो शरीर है, उस शरीर में बहुत सारे क्या होते हैं, शरीर में होते हैं अंग। क्या होते हैं शरीर में? अंग, ठीक है। और अंग में क्या होते हैं? अंग किससे मिलके बनते हैं? ऊतक से, टिश्यू से। और ऊतक किससे मिलके बनते हैं? ऊतक मिलके बनते हैं कोशिकाओं से, ठीक है। तो ये अल्ट्रावायलेट लाइट कोशिकाओं पर अटैक करती हैं, शरीर पर अटैक कर रही, इसका मतलब कोशिका सेल्स पर अटैक करेंगी। और सेल्स में क्या करती हैं ये? ये कोशिका विभाजन को अनकंट्रोल्ड कर देती हैं, यानी कोशिका विभाजन की गति को बहुत ज़्यादा बढ़ा देती हैं। जो डेड सेल्स होंगी, मृत कोशिकाएं, उनमें कोशिका विभाजन बहुत तेजी से होगा, नियंत्रित नहीं होगा। और यदि कोशिका विभाजन बहुत तेजी से होगा ना, सेल डिवीजन अनकंट्रोल्ड हो जाएगा, तो इसी चीज का नाम है कैंसर। कैंसर क्या है? कोशिका विभाजन अनियंत्रित रूप से जब होता हो, या कोशिका की, कोशिकाओं की अनियंत्रित वृद्धि, मृत कोशिकाओं की अनियंत्रित वृद्धि को ही कैंसर कहते हैं। तो ये अल्ट्रावायलेट लाइट आंखें तो खराब करेंगी ही, पर ये अल्ट्रावायलेट लाइट दूसरा कोशिका विभाजन को अनियंत्रित कर देंगी, जिसकी वजह से कैंसर की बीमारी पैदा होती है मनुष्य में या और भी जितने भी जंतु हैं उनमें।
इसके अलावा यदि आप यहाँ तक पहुँच गए कि शरीर के अंदर अंग है, अंग के अंदर ऊतक है, ऊतक के अंदर कोशिका है। अब कोशिका के अंदर क्या होता है? केंद्रक होता है, आपको पता है, केंद्रक न्यूक्लियस। और केंद्रक के अंदर होते हैं, केंद्रक के अंदर इस तरीके के धागे जैसी संरचनाएं पड़ी होती हैं, इस तरह धागे जैसी संरचनाएं, जिन्हें आप कहते हो गुणसूत्र या क्रोमोसोम्स। और गुणसूत्र के ऊपर होते हैं गुणसूत्र गोलक, गुणसूत्र गोलक होते हैं, ठीक है, क्रोमोस्फियर्स। और गुणसूत्र गोलक के अंदर होते हैं जीन्स या कारक। तो ये अल्ट्रावायलेट किरणें जीन्स या कारक को भी प्रभावित करती हैं। और आपको पता होगा यदि आप बायोलॉजी के स्टूडेंट हो कि जीन्स या कारक वो चीज है जो माता-पिता के लक्षण संतान में ले जाने का कार्य करते हैं। तो ये जेनेटिक जो हमारा स्ट्रक्चर है उसे भी डिस्टर्ब कर देते हैं, इसलिए अल्ट्रावायलेट किरणें हमारे लिए बहुत खतरनाक हैं, पराबैंगनी किरणें। और पराबैंगनी किरणें यदि हमारे लिए खतरनाक हैं तो पराबैंगनी किरणों को कौन बचाता है हमारे से, हमारे तक पहुंचने से? ओजोन परत, ओजोन लेयर। तो इसलिए ये समताप मंडल इंपॉर्टेंट है। ओजोन परत को हम आगे भी इस चैप्टर में बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी तो बात इतनी ध्यान रखनी है कि पहला क्षोभ मंडल है, क्षोभ मंडल में जीवन संभव है, हम वहीं जीवित रह सकते हैं। दूसरा समताप मंडल है 18 से 50 किलोमीटर तक, और 18 से 50 किलोमीटर तक जो समताप मंडल है उसमें गैस तो ये पाई जाती हैं सारी, पर उसमें इंपॉर्टेंट चीज़ है ओजोन परत जो 20 से 40 किलोमीटर तक है। अब आते हैं हम नंबर तीसरी परत पर। तीसरी परत हवा की कौन सी है? मध्य मंडल या मीजोस्फीयर। मध्य मंडल 50 किलोमीटर से 85 किलोमीटर तक है और यहाँ ताप होता है 100 डिग्री सी, तेजी से कम होकर 100 डिग्री सी हो जाता है। इससे पहले वाला जो है हमारा मंडल समताप मंडल, समताप मंडल में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है और इससे ऊपर वाला जो लेयर है ताप मंडल, इसमें भी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है। यहाँ टेम्परेचर घटकर 100 डिग्री सी हो जाता है। ध्यान रखना है इस चीज़ का कि समताप मंडल से आप मध्य मंडल में जैसे ही जाओगे एकदम ताप गिर जाएगा, टेम्परेचर गिर जाएगा। अब जब टेम्परेचर गिरेगा तो आपको पता है कि भाई ये हमारी पृथ्वी है, पृथ्वी के ऊपर पहली लेयर यहाँ तक है 18 किलोमीटर तक क्षोभ मंडल, फिर 50 किलोमीटर तक समताप मंडल, और फिर 85 किलोमीटर तक, ये पढ़ रहे हैं हम देखो 50 से 85 किलोमीटर तक मध्य मंडल, और फिर नीचे ताप मंडल पढ़ेंगे 500 किलोमीटर तक। अब ये जो हमारा मध्य मंडल आया इसमें टेम्परेचर कम है, इसमें टेम्परेचर है 100 डिग्री सी, इसमें भी टेम्परेचर ज़्यादा है और ऊपर वाले में भी टेम्परेचर ज़्यादा है। मान लो कोई उल्का पिंड आया, ये कोई उल्का पिंड है और ये पृथ्वी की तरफ आ रहा है इस तरीके से, जब ये पृथ्वी की तरफ आ रहा है तो यहाँ इसे टेम्परेचर ज़्यादा मिला और यहाँ भी ज़्यादा मिलेगा, पर बीच में एकदम टेम्परेचर घट गया 100 डिग्री सी। तो इस तापांतर के कारण टेम्परेचर में जो इतना अंतर आया है उसके कारण जैसे ही वो उल्का पिंड इस मध्य मंडल में जहाँ टेम्परेचर घटकर 100 डिग्री सी हो गया है इस जगह, यहाँ जैसे ही एंट्री मारेगा उसके ऊपर बहुत ज़्यादा घर्षण बल लगेगा। उल्का पिंड के ऊपर क्या लगेगा? घर्षण बल। और जब उल्का पिंड पर घर्षण बल लगेगा तो उसमें लग जाएगी आग, और जैसे ही आग लगेगी तो वो यहीं खत्म होना शुरू हो जाएगा उल्का पिंड। तो पृथ्वी तक पहुंचते पहुंचते या तो वो पूरा ही खत्म हो जाएगा या फिर उसका बहुत छोटा सा हिस्सा बचेगा पृथ्वी तक पहुंचते पहुंचते। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है जो मैंने आपको बताई। क्या बताया? सबसे पहले आपको बताया कि मध्य मंडल कहाँ से कहाँ तक होता है, मीजोस्फीयर कहाँ से कहाँ तक होता है, 50 किलोमीटर से 85 किलोमीटर तक। और ताप वहाँ कितना हो जाता है? 100 डिग्री सी हो जाता है, तेजी से कम हो जाता है, नीचे वाली परत से भी और ऊपर वाली परत से भी, समताप मंडल से भी और ताप मंडल से भी। और उल्का पिंड में तापांतर व घर्षण के कारण आग इसीलिए लगती है क्योंकि टेम्परेचर घट गया। जब कोई उल्का पिंड आएगा, उल्का पिंड तो पता है, अंतरिक्ष से कोई आकाशीय पिंड का छोटा हिस्सा टूट के पृथ्वी की तरफ यदि बढ़ता है तेजी से तो उसे कहते हैं उल्का पिंड। ठीक है, तो तापांतर के कारण उस पर क्या लगेगा? घर्षण बल, और घर्षण बल लगेगा तो क्या होगा? उसमें आग लग जाएगी, और आग लगेगी तो वहीं से ही वो खत्म होना शुरू हो जाएगा। अब आते हैं हम अपने चौथे लेयर पर हवा के, जिसे कहते हैं तापमंडल या थर्मोस्फीयर। ठीक है, तापमंडल या थर्मोस्फीयर की खासियत यह है कि ये पिचासी किलोमीटर से 500 किलोमीटर तक होता है, समुद्र तल से पिचासी किलोमीटर से 500 किलोमीटर तक, इसके बीच सारा तापमंडल है। और यहाँ ताप होता है बहुत ज़्यादा, 1500 डिग्री सी। ताप क्या होता है? बहुत ज़्यादा होता है, 1500 डिग्री सी, ध्यान रखना। पर 1500 डिग्री सी ताप आपको महसूस नहीं होगा यदि आप तापमंडल में जाओगे, गर्मी नहीं लगने की, क्योंकि दाब बहुत कम होता है। इतनी ऊंचाई पर पिचासी से 500 किलोमीटर पर दाब हो जाता है बहुत कम, और दाब कम हो जाता है इसलिए गर्मी नहीं लगती है। आप वहाँ 1500 डिग्री सी पर भी आसानी से रह सकते हो क्योंकि दाब घट गया। जैसे आप पहाड़ों पर जाते हो ना, मान लो आप गर्मियों के दिनों में पहाड़ों पर गए तो पहाड़ों पर जाने से आपकी ऊंचाई बढ़ती है, तो ऊंचाई बढ़ने से दाब घटेगा, और दाब घटेगा तो गर्मी कम लगेगी। तो पहाड़ों पर जाने से गर्मी कम इसलिए भी लगती है। वैसे छोटी कक्षाओं में आपको पढ़ाया जाता है कि गर्मियों में लोग पहाड़ी क्षेत्र में घूमने क्यों जाते हैं, क्योंकि पहाड़ों पर सूर्य के प्रकाश की सीधी किरणें नहीं पड़ती हैं, और सूर्य के प्रकाश की सीधी किरणें नहीं पड़ेंगी तो वहाँ गर्मी कम होगी। ये बात ठीक है, पर इसके अलावा ये बात भी ठीक है कि भाई हाँ सीधी किरणें नहीं पड़ रही वो तो ठीक है चलो, पर पहाड़ों पर ऊंचाई पर जब हम जाते हैं तो ऊंचाई पर जाने से क्या होगा? ऊंचाई पर जाने से दाब घटेगा, और दाब घटेगा तो गर्मी कम लगेगी। ठीक है, ध्यान रखना इस चीज का कि ताप, आप कितनी गर्मी महसूस कर रहे हो ये केवल इस बात पर निर्भर नहीं करता है कि वहाँ टेम्परेचर कितना है, वो इस बात पर भी निर्भर करता है कि वहाँ दाब कितना है। यदि टेम्परेचर कम है और दाब बहुत ज़्यादा है तो गर्मी बहुत ज़्यादा लगेगी आपको। ठीक है, जब वातावरण में जलवाष्प की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो वायुमंडलीय दाब बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, और वायुमंडलीय दाब जब बढ़ता है ना तो टेम्परेचर भले ही कम हो पर गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है। ठीक है, जैसे बरसात के दिनों की गर्मी बहुत खतरनाक होती है। ठीक है, आपको पता होगा इस बात का, महसूस करा होगा आपने कि बरसात में जो गर्मी होती है वो बहुत खतरनाक है, उसमें बहुत पसीने आते हैं क्योंकि दाब बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो तापमंडल क्या है? थर्मोस्फीयर पिचासी से 500 किलोमीटर तक है। यहाँ ताप रहता है 1500 डिग्री सी। चूंकि दाब बहुत कम है इसलिए गर्मी नहीं लगती, इसलिए जितने भी अंतरिक्ष स्टेशन हैं, स्पेस स्टेशन जैसे नासा, इसरो, ये सब तापमंडल में ही बनाए गए हैं। तो नासा का जो स्पेस स्टेशन है वो कहाँ है? तापमंडल में, क्योंकि वहाँ टेम्परेचर भले ही 1500 डिग्री सी है पर दाब कम होने के कारण वहाँ ज़्यादा गर्मी नहीं लगती है, इसलिए स्पेस स्टेशन बनाने की सबसे अच्छी जगह वही है। अब आते हैं नंबर पाँच पर। पांचवा परत है बाह्य या आयन मंडल। बाह्य या आयन मंडल को इंग्लिश में कहते हैं एक्सोस्फीयर या आयनोस्फीयर, और इसका रेंज होता है 500 किलोमीटर से 1600 किलोमीटर। और इसे बाह्य मंडल इसलिए कहते हैं क्योंकि ये सबसे बाहर की परत है, पांचवी परत। इसे आयन मंडल इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें गैसों के आयन पाए जाते हैं, गैसें सारी आयनिक रूप में पाई जाती हैं, जैसे O two positive, O positive, N O positive, N two positive etcetera. तो इसमें क्या होता है, सारी गैसें आयनों के रूप में पाई जाती हैं। तो ये हुए पांचों हमारे लेयर। सबसे लास्ट वाला पांचवा क्या है, देखो सारे पढ़ते हैं लेयर, दोबारा से एक बार रिवाइज करेंगे। हमारी वायुमंडल का क्वेश्चन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। वायुमंडल को हमें डिटेल में पढ़ना बहुत ज़रूरी है। हमने पढ़ा कि हमारा जो वायुमंडल है उसमें होते हैं पांच परत। यह पृथ्वी के ऊपर सबसे पहला परत होता है क्षोभ मंडल, फिर नंबर दो समताप मंडल, नंबर तीन मध्य मंडल, नंबर चार ताप मंडल, नंबर पाँच आयन मंडल। ठीक है, ये पांच लेयर हैं।
और इन पांचों के बारे में हमने पढ़ लिया। नीचे देखो, क्षोभ मंडल के बारे में पढ़ा था कि इसका रेंज कहाँ से कहाँ तक होता है। समताप मंडल के बारे में पढ़ा था, इसका रेंज कहाँ से कहाँ तक होता है। क्षोभ मंडल में जीवन संभव है और समताप मंडल में ओजोन की परत होती है। मध्य मंडल में उल्का पिंड आते हैं तो घर्षण लगता है और आग लग जाती है। ताप मंडल में ताप बहुत ज़्यादा है पर एहसास नहीं होता, इसलिए अंतरिक्ष स्टेशन, जितने भी स्पेस स्टेशन है वे ताप मंडल में बनाए जाते हैं और बाह्य या आयन मंडल में होते हैं बहुत सारे आयन। वायुमंडल के बाद हम बात करेंगे स्थल मंडल की। अब हम बात करेंगे स्थल मंडल की या लिथोस्फीयर की। आपको पता है स्थल मंडल यानी धरती, स्थल मंडल यानी धरती, पृथ्वी। इसमें सारी धरती की चीजें आती हैं, जैसे मृदा, मिट्टी स्थल मंडल का हिस्सा है, चट्टान, चट्टान स्थल मंडल का हिस्सा है, पहाड़, पठार, ये सारे होते हैं स्थल मंडल। इसमें कोई बहुत बड़ी रेंज नहीं है, ना ज़्यादा समझने की आवश्यकता है। ज़्यादा समझने की आवश्यकता केवल वायुमंडल में ही है, जो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। उसके बाद आते हैं तीसरे मंडल पर, जिसे हम कहते हैं जलमंडल या हाइड्रोस्फीयर। जलमंडल या हाइड्रोस्फीयर में हर वो जगह आती है जहां जल या पानी बहुत अधिक मात्रा में उपस्थित होता है, जैसे समुद्र, नदी, झील, तालाब। यहाँ होता है पानी बहुत ज़्यादा मात्रा में, तो इसे हम कहते हैं जलमंडल। तो बेटे इस अब तो हम फिलहाल तो हम इतना ही पढ़ेंगे, अगली वीडियो में मैं इससे अगला टॉपिक आपको क्लियर करूंगा। बस मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करते रहो और अपने हैंड रिटन नोट्स बनाते रहो। जहाँ भी आपको बीच बीच में लगता है वीडियो को पॉज करके लिख लिया करो ज़रूर, वीडियो को पॉज कर लिया करो, रोक लिया करो और उसके बाद लिख लिया करो, ठीक है। तो thank you very much for watching this video. Okay, bye.